चलिए दोस्तों, बात करते हैं एक और नई क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा, जब एक वस्तु को तीन सौ पचपन रुपये में बेचा जाता है तो उनतीस परसेंट की हानि होती है। इक्कीस परसेंट का लाभ पाने के लिए उस, लाने के लिए इसे कितने में बेचा जाना चाहिए, ये एग्जामिनर ने मुझसे पूछा। तो चलिए आइए सॉल्व करते हैं। देखिए, अगर इसको डायरेक्ट करना है तो सिंपल सा एक तरीका है, ये तीन सौ पचपन रुपये जो दे रखा है वो सेलिंग प्राइस दे रखा है और इसे वो क्या करता है, वो कहता है कि उनतीस परसेंट के लॉस पे बेचता तो यानी कि जो इसकी वैल्यू होगी ये उनतीस परसेंट के बराबर होगी। अगर मैं इसे डायरेक्ट क्रय मूल्य निकालूं, यानी कि हंड्रेड में से अगर उनतीस माइनस करूं तो ये मेरे पास कितना आएगा, सेवेंटी वन आ जाएगा। ये क्या आ गया मेरे पास में क्रय मूल्य। अब वो उसे बेचना चाहता है इक्कीस परसेंट के प्रॉफिट पे, तो वन ट्वेंटी वन अपॉन में अगर मैं हंड्रेड करूंगा तो ये मेरे पास में क्या आ जाएगा, इसका सेलिंग प्राइस आएगा। क्योंकि मुझे मालूम है कि मैं इस पूरे का इक्कीस परसेंट निकालूंगा और इक्कीस परसेंट फिर इसमें जोड़ूंगा तो मेरे को विक्रय मूल्य मिलेगा। बट मैं अगर डायरेक्ट इसकी वैल्यू निकालूंगा one twenty one by hundred करूंगा तो मुझे विक्रय मूल्य मिल जाएगा। देखो इससे ये कट जाएगा, इससे इसको काटूंगा तो मेरे पास में पाँच जाएगा, तो पाँच एकम पाँच और बारह पंजे साठ, यानी कि सिक्स जीरो फाइव इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा, यानी कि ऑप्शन ए। एक बार फिर देख लेते हैं। एग्जामिनर कह रहा है कि भाई सौ रुपये की चीज़ थी आपकी, सीपी सौ रुपये का था, वो उसे बेचता है कितने में, उनतीस परसेंट की हानि पर, तो इसका उनतीस परसेंट निकालूंगा और इसमें से उनतीस माइनस करूंगा तो मेरे पास जो वैल्यू आएगी वो सेवेंटी वन आएगी, सेवेंटी वन आएगी, सेवेंटी वन आएगी। बट एग्जामिनर कह रहा है कि वो उसे बेचना चाहता है ट्वेंटी वन के प्रॉफिट पे, तो क्रय मूल्य तो मेरे पास में था, इसका ट्वेंटी वन परसेंट निकालूंगा और उसमें जोड़ूंगा तो ये कितना आ जाएगा, वन ट्वेंटी वन इसका नया एसपी आ जाएगा जो एग्जामिनर ने मुझसे पूछा है। तो देखिए ये सेवेंटी वन नहीं है, है कितना एग्जामिनर है थ्री फाइव फाइव दे रखा है, तो इसे किससे मल्टीप्लाई करेंगे, पाँच से मल्टीप्लाई, जिससे इससे मल्टीप्लाई करें उससे डायरेक्ट आप इसे मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो पाँच और बारह पंजे साठ, यानी कि सिक्स जीरो फाइव जो आएगा वो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा, यानी कि ऑप्शन ए। आई होप आप सभी क्वेश्चन समझ में आया होगा।